नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब मस्त होंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं TYR vs STA का आज ये मैच होने वाला है। कुछ देर में आप सभी को ये मैच स्टार्ट होते हुए दिखाई देने वाला है। अगर आप लोग DREAM11 पर टीम बनाते हो तो आप सभी को बधाई हो, क्योंकि इस टीम के जरिए हम लोग काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाने वाले हैं। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ, क्योंकि जिस तरीके से हम टीम को रखने वाले हैं अपने टीम के लिए, जिस तरीके से हम प्लेयर को रखेंगे अपने टीम के लिए, क्या-क्या जानकारी इंपॉर्टेंट रखना है, क्या-क्या इस चीज़ में बताया जाएगा आप लोग को, सब कुछ आप लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और आप लोग में से कोई भी हमारे इस चैनल पर पहली बार आया हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल वाले नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना। उसके अलावा टेलीग्राम से जितने भाई लोग अभी तक जुड़े नहीं हैं, जल्दी से जाके जुड़ जाना, क्योंकि इस वीडियो में जो टीम दी जाएगी उसमें से कुछ भी चेंज होगा या फिर किसी भी तरह की छोटी बड़ी अपडेट देनी हो मुझे तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर ही दूंगा। तो इस वीडियो में जो भी एंड तक देखते हैं उनको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि किस प्लेयर को अपने टीम में रखना बेहतर रहेगा, कौन ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहेगा आज के हमारे इस टीम के लिए। और, और एक बात, टेलीग्राम को जल्दी से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम और फाइनल डिसीजन सब कुछ वहीं पर लेकर दी जाती है। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक बने रहना। सबसे पहले दोनों ही टीम का परफॉर्मेंस देख लेते हैं, किस तरीके से यहाँ पर खेलते हुए आई है दोनों ही टीम। TYR की बात की जाए तो पाँच मैच, चार मैच खेले हैं, जिसमें से दो मैच को यहाँ पर लॉस की है। STA की बात की जाए तो इन्होंने भी दो मैच को लॉस किया है, पर यहाँ पर तीन को विन किया है। दोनों ही का जो लॉस पॉइंट है बराबर है, और विनिंग पॉइंट की बात की जाए तो STA आगे चली है, क्योंकि उसने एक मैच को अधिक खेला था, एक्स्ट्रा मैच खेला था। मेरे हिसाब से दोस्तों आज का मैच STA win करेगा। आप लोग कमेंट करके बताना है कि आज का मैच कौन सा जीतने वाला है टीम। भाई इससे आपको पता क्या, इससे हो हमें लगेगा कि आपकी प्रिडिक्शन जो होती है वो सही रहती है या फिर गलत, इससे हमें मालूम चल जाएगा। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज कौन सी टीम जीतने वाली है। आज का पिच रिपोर्ट जान लेते हैं, उसी के हिसाब से हमें किस सेक्शन वाले से ज़्यादा प्लेयर को रखना है अपनी टीम के लिए वो मालूम चल जाएगा। आज का पिच रिपोर्ट भाई बैटिंग होने वाला है, बैटिंग पिच है तो भाई बैट्समैन को अपने टीम में ज़्यादा रखेंगे, पर ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर बैटिंग पिच होने वाला है, और पिच जब बैटिंग कहला जाएगा, बैटिंग मालूम चल जाएगा, तो भाई यहाँ पर बॉलर फ्लॉप होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो आप सब अपने टीम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन के लिए पिक करने की तरफ जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़, इस पिच को और इस पिच का फ़ायदा कौन से बॉलर उठाते हैं ज़्यादातर और कौन से बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है इस पिच के ऊपर, ये चीज़ जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को दिखा दिया जाए कि इस पिच के ऊपर स्पिनर गेंदबाज जो हैं पेसर्स से भी ज़्यादा विकेट निकाले हैं। मेरे हिसाब से आप लोग यहाँ पर भी देख लें, प्रूफ के तौर पर छियासठ विकेट इस पिच के ऊपर टोटल लिए गए हैं, जिसमें से पेसर्स जो गेंदबाज होते हैं, तेज़ गेंदबाज, उन्होंने सिर्फ तीस विकेट को निकाला है, विकेट लिया है। पाइप स्पिनर की बात की जाए तो यहाँ पर छत्तीस विकेट लिए हैं, तो छः विकेट से स्पिनर आगे चल रहे हैं। तो आप लोग यहाँ पर इस पिच के ऊपर स्पिनर या फिर पेसर दोनों की तरफ जा सकते हैं, किसी भी कतर, किसी भी तरीके का आपके ऊपर दबाव नहीं है, या फिर किसी की तरह मतलब आपको ये नहीं लगेगा कि भाई पेसर्स ही विकेट निकालता है तो पेसर्स को रखेंगे, स्पिनर ही लेता है विकेट इस पिच पे तो स्पिनर को ही रखेंगे। दोनों ही गेंदबाज अच्छा विकेट निकालते हैं, तो अपने टीम के लिए दोनों को रखना ज़्यादा बेटर रहेगा।
यहाँ पर एवरेज रन की बात की जाए तो भाई एक सौ छप्पन है बनेगा, क्योंकि ऐसा बड़ा स्कोर इसलिए बन रहा है क्योंकि बैटिंग पिच होने वाली है और जब बैटिंग पिच है तो बैट्समैन अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे ही। देखिए कुछ रिकॉर्ड्स को हमने जाना है, अगर अब हम लोग टीम बनाते हैं हमारी रिकॉर्ड्स के हिसाब से बनाते हैं तो हमारी टीम बहुत बेहतरीन बनेगी। और आप लोगों की बता दें कि तो मेरे अजीज़ दोस्तों, आप सभी से बस एक बार और फिर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप लोग वीडियो को स्किप करके देख रहे थे तो अब देखना बंद कर देना, क्योंकि पहले हम लोग इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे थे, उस इन्फॉर्मेशन के तौर पर अब हम लोग टीम बनाने जा रहे हैं जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इन्फॉर्मेशन आप जानो या ना जानो वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन मेरे को ज़्यादा जाना, मतलब मुझे जानना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि टीम मैं आपको बना कर दे रहा हूँ। तो मैं इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर लिया हूँ अपने माइंड के लिए, अब जो टीम बनाऊँगा वो आप लोग के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टीम आप लोग लगाते हो और मैं भी टीम लगाता हूँ, पर मुझे तो मालूम है ना सब कुछ, तो मैं कभी भी लगा सकता हूँ, पर टीम आप लोग को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। तो आप इसकी वीडियो को बिल्कुल भी मत करना और वीडियो के एंड तक बने रहना। और आप लोग से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। फाइनल डिसीजन तौर पर सब कुछ वहीं पर आपको दी जाएगी और काफ़ी सारे लोग जो हैं ऐड हो रहे हैं। अगर आप लोग भी चाहते हो फाइनल टीम या फिर अच्छी प्रॉफिट कमाने का तरीका कैसे, मतलब सब कुछ, तो आप लोग को ज्वाइन करना पड़ेगा। कुछ भी आपको नहीं करना, बस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और बताते हैं आपको किस प्लेयर को अपनी टीम के लिए आज रखने वाले हैं। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर विकेट कीपिंग के सेक्शन के दिख रहे होंगे कुछ खिलाड़ी। मेरे हिसाब से जिसका हाई परसेंटेज है उसको अपने टीम में आप लोग रख सकते हैं, पर आप लोग को उनका परसेंटेज पे ज़्यादा तौर नहीं जाना है। आप लोग को ये चीज़ भी ध्यान देना है कि उसका परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है कुछ हाल ही फ़िलहाल मैचों में, और इस टीम के खिलाफ में कैसा रहा है, ये चीज़ भी आपको जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सब चीज़ मैं जान चुका हूँ, बस आप लोग को प्लेयर को दिलवाना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर जावेद कालो की बात की जाए, चौरानवे परसेंट लोगों ने अपनी टीम के लिए इसको रखा है। और फैंटेसी पॉइंट की बात की जाए अगर इसकी, तो फैंटेसी पॉइंट में भी काफ़ी आगे और हाई चल रहे हैं, देखा जाए इनका फैंटेसी पॉइंट। ठीक है, सबसे पहले तो जावेद कालू की बात की जाए और फैंटेसी पॉइंट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। पिछला मैच का फैंटेसी पॉइंट अगर आप लोग देखेंगे तो भाई बहुत बेहतर दिया था, एक सौ बयासी। उसके पिछले मैच में पच्चीस, बत्तीस, तेरह, कुछ मैचों में फ्लॉप भी हुए हैं, पर पिछला मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो मेरे हिसाब से आप लोग भवसर की तरफ या फिर जावेद कालू की तरफ, ये दो खिलाड़ी मेरे को बहुत अच्छा लग रहे हैं विकेट वाले सेक्शन से। तो आप लोग इन दोनों में से एक प्लेयर को अपने टीम के लिए रखने का रिस्क रख सकते हैं। मेरे हिसाब से भौसर आप लोग के लिए बेहतरीन रहेगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा युवा खिलाड़ी है और परफॉर्मेंस करता है हाई। तो फाइनली दोस्तों भौसर को अपने टीम में हम लोग रखेंगे विकेट वाले सेक्शन से। बैटिंग वाले प्लेयर की तरफ चला जाए, सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर ए जावेद देख रहे होंगे, जावेद, उनको अपने टीम के लिए आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि काफ़ी मैचों से इन्होंने कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है और आज का जो टीम है STA बहुत बेहतरीन टीम है, तो इतना भी ख़राब टीम नहीं है, इसीलिए आपको जावेद को अपने टीम से ड्रॉप करने का रिस्क लेना पड़ेगा। बी ताहिर को अपनी टीम में रखें, दूसरे छोर से एम मोहम्मद आमीन की तरफ जा सकते हैं। ये दो प्लेयर आप लोग के लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। पहले तो बैटिंग वाले सेक्शन से नीचे की ओर आइए, एम उमर दिख रहे होंगे। उमर का फैंटेसी पॉइंट बहुत हाई है, दिखाया जाए आप लोग को अगर फैंटेसी पॉइंट तो देखिए काफ़ी मैचों खेला है, काफ़ी मैच खेल चुके हैं। पहला मैच जब खेला था 127, उसके बाद में डाउन फीड अच्छे खेलते हुए अभी दो मैच से फ्लॉप होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो मेरे हिसाब से काफ़ी मैच में फ्लॉप भी हो चुके हैं। तो आज का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी उमर हो सकता है। तो मेरे हिसाब से आप लोग अपने टीम में एक दो ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी यूज़ ज़रूर करना। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी वही होता है जो कि आप लोगों को लगे ना भाई कि ये आज कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेगा, उसके ऊपर ज़्यादा आप लोग को उम्मीद ना हो और वही आप लोग को अच्छा पॉइंट दे के चला जाए, उसे कहते हैं ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी। तो मेरे हिसाब से एम उमर आज का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकता है, तो आप लोग टीम में ज़रूर रखेंगे। तो मेरे हिसाब से आज के इस टीम के लिए तीन बैट्समैन काफ़ी रहेंगे। अब चलते हैं ऑलराउंडर प्लेयर की तरफ। तो मेरे हिसाब से आप लोग ऑलराउंडर में ज़्यादा से ज़्यादा रखने की कोशिश कर सकते हैं, चार या पाँच भी हो सकता है या फिर तीन भी चलेगा। तो सबसे पहले आप लोग को देखना है प्लेयर जो हाई परफॉर्मेंस कर रहा है उसकी तरफ चलेंगे और जिसका दो चार मैचों में एक दो मैच में फ्लॉप भी हुआ उसकी तरफ भी जाएंगे, क्योंकि वही ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी होते हैं। तो मेरे हिसाब से शफीक आप लोग के लिए काफ़ी बेहतर है। मैं इसलिए इनको अपनी टीम में रखने के लिए कह रहा हूँ क्योंकि ये स्पिनर गेंदबाज हैं और स्पिनर का हमने रिकॉर्ड जो बताया था और रिकॉर्ड के हिसाब से स्पिनर गेंदबाज इस पिच के ऊपर बहुत ही बहुत ही खतरनाक परफॉर्मेंस करते हैं। एक तौर से बताया जाए आप लोग को कि काफ़ी अच्छा पॉइंट देते हैं आप लोग को। अगर इनको अपनी टीम में रखते हैं आप लोग तो बहुत बेहतरीन पॉइंट मिलेगा। तो आप लोग के शरीफ की तरफ जाएंगे अपने टीम के लिए। दूसरे छोर से ए हसीब नीम की तरफ आप लोग को जाना बेहतर होगा। ऐसा ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों ये पेसर गेंदबाज है, प्लस दूसरे यहाँ पर बैटिंग भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करता है। तो ये दो प्लेयर आप लोग को अपने टीम में रखने हैं। अब मैं ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दिखाना चाहूँगा जो कि आज के दिन ट्रम्प कार्ड हो सकता है, जो कि बहुत अच्छा प्लेयर है संगीत। संगीत आज का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बन सकता है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ मैचों से इनको खेलने का मौका नहीं दिया जा रहा है, प्लस परफॉर्मेंस काफ़ी हाई चल रहा था। जिस मैच में इन्होंने खेला था उस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो मेरे हिसाब से आज के दिन में ये संगीत ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बन सकता है। तो मेरे हिसाब से अगर अपने टीम में अगर आप लोग इसको रखते हैं तो बेहतर होगा। अगर कुछ भी चेंज होगा तो आप लोग को टेलीग्राम पर दे ही दिया दे ही दिया जाएगा, तो भाई रिस्क ले लो इतना। और यहाँ पर जाहिरुद्दीन की तरफ भी आप लोग जा सकते हैं। जाहिरुद्दीन जो है बहुत बड़ा प्लेयर हैं, हाई परफॉर्मेंस और प्लस यहाँ पर स्पिनर गेंदबाज भी हैं। इस पिच के ऊपर स्पिनर का परफॉर्मेंस किस तरीके से रहता है आप लोग यहाँ पर खुद से जानते ही हैं, तो आप लोग जान सकें और इसको अपनी टीम में रख लें। ये चार ऑलराउंडर प्लेयर हम लोग अपने टीम के लिए सेलेक्ट किए हैं।
अब मैं दूसरी तरफ से आप लोग को बॉलर की तरफ ले जाना चाहूँगा जो कि एन अहमद रहेंगे। काफ़ी हाई परसेंटेज है और मैं अपने टीम के लिए इनको रखने वाला हूँ। आप लोग भी अपने टीम में रख लें क्योंकि परफॉर्मेंस हाई है तो परसेंटेज भी हाई होगा ही। अब मैं दो प्लेयर आपको जो बचे हैं हमारी टीम में उनको मैं स्पिनर की तरफ ले जाना चाहूँगा, या फिर आप लोग नबील गफूर की तरफ भी चाहो तो जा सकते हैं। नबील गफूर काफ़ी बड़ा प्लेयर है, युवा गेंदबाज नहीं है ये, इसके अंदर खूबियाँ हैं और काबिलियत भी है इस खिलाड़ी के अंदर। तो मेरे हिसाब से आप लोग अपने टीम में TYR के एक और खिलाड़ी को रखने का रिस्क ले सकते हैं। STA खिलाड़ी जो हमारे हिसाब से अंसारी अनवर जो है बहुत बड़ा प्लेयर है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे रहा है और स्पिनर गेंदबाज है। और हमने फिर से एक बार आप लोग को बता दें कि इस पिच के ऊपर स्पिनर गेंदबाज किस तरीके का परफॉर्मेंस करते हैं वो आप लोग जानते हैं, ठीक है। ये हमारी टीम बन के तैयार हो गई। अब हम लोग आपको स्टार्टिंग में ही बताए थे कि कुछ भी चेंज होता है या फिर अपडेट देना हो या फिर मेरे को कुछ बताना हो आप लोग को, तो टेलीग्राम पर मैं सब कुछ बता देता हूँ। फाइनल टीम टेलीग्राम पर ही दे देता हूँ। इसमें से कुछ प्लेयर ऐसे होंगे जो कि नहीं खेलेंगे आज के मैच में भी, तो अगर चेंज होगा तो टेलीग्राम पर टीम दी जाएगी। और एक बात, अगर आपको फाइनल टीम चाहिए तो भाई टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और अब देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। बात क्या मतलब आपको बता देते हैं किसको रखना बेहतर होगा। देखिए कैप्टन आज के लिए बेहतर कैप्टन मैं आपको बताऊं तो जाहिरुद्दीन से जाहिरुद्दीन जो प्लेयर है दोस्तों आप लोग के लिए आज का कैप्टन बेस्ट होगा। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसके पास दो फॉर्मेट है, बैटिंग और बॉलिंग, दोनों फॉर्मेट में ये ये जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो आज का कैप्टन मेरे हिसाब से ये बहुत बेहतर रहेगा। वाइस कैप्टन की बात की जाए अगर तो मैं अहमद की तरफ आपको ले जाना चाहूँगा या फिर के अनवर अंसारी अन, अनवर अंसारी अनवर की तरफ ले जाना चाहूँगा। तो ये दो कैप्टन वाइस कैप्टन है। अब देखिए कुछ भी चेंज होता है या फिर कैप्टन वाइस कैप्टन भी अगर हम चेंज करेंगे तो आपको टेलीग्राम पर सब कुछ दे देंगे, इसीलिए बार बार बोल रहे हैं टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। और दोस्तों यहाँ पर सब कुछ तैयार हो गया, कैप्टन बना दिया, वाइस कैप्टन बना दिया, टीम बना दिया, सब कुछ हो गया। अब कुछ भी चेंज होता है तो टेलीग्राम पर सब कुछ दे देंगे फाइनल टीम। अगर आप लोग चाहते हो फाइनल टीम लेना तो भाई टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और इस वीडियो से जाते जाते हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे आप सभी को अगले प्रिडिक्शन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।